नमस्कार दोस्तों, welcome to my Hindi channel and welcome to this collective reading. मेरी जो पिछली चैनलिंग थी उसमें मैंने आपसे बात करी थी नेगेटिव एनर्जी के बारे में। मैंने ये डिस्कस किया था कि कैसे I can pick on to energy of those people who do not want to waste their time on negative people. मतलब अगर कोई नेगेटिव है और वो उसे कन्विंस करते आ रहे हैं बहुत समय से, या लोगों को ऐसे जनरली बहुत you know अच्छा मन दिखा के एडवाइस करते हैं, लोगों को समझाते हैं, लोगों की केयर करते हैं, वो अब वो नहीं करना चाहते। अगर आप उस चैनलिंग से रेजोनेट करते हो तो आप वो चैनलिंग देख सकते हो, लेकिन ये आप कह सकते हो उसी चैनलिंग का एक नेक्स्ट पार्ट है, बिकॉज इसमें मुझे ये दिखाया जा रहा है आज की रीडिंग में, इस रीडिंग में कि कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी एनर्जी को मैं यहाँ रिले कर रही हूँ और मुझे ये दिखाया जा रहा है कि ये जो लोग हैं ये नॉट ओनली अब किसी को समझाना नहीं चाहते, नेगेटिव कोई है तो है, जो है सो है, like they don't want to waste their energy. एक तो होता है प्यार से समझाना, वो आप करेंगे क्योंकि देखिए वो आप नहीं कर रहे होते हैं, वो आप एक माध्यम होते हो। अगर कोई परेशान है, वो चेंज होना चाहता है, अगर आपको पता है कि हाँ ये कोई डिवाइन इंटरवेंशन की वजह से मेरे पास आया है या आई है, या फिर कोई ऐसे इंसान जो आपसे खुद ही मदद मांग रहे हैं, खुद सीखना चाहते हैं, वो वाले लोग नहीं जो मदद सिर्फ ऊपरी रूप से मांगते हैं, दिखावा करते हैं मदद मांगने का, बट अंदर से वो बिल्कुल वो बदलना नहीं चाहते हैं, उनका वो एटीट्यूड ही नहीं है, वो क्रिप कर रहे हैं, रो रहे हैं। तो ऐसे लोगों को अब आप बिल्कुल भी कुछ भी अपना टाइम जो है उन पे ज़ाया नहीं करना चाहते। पर अब मुझे कुछ और भी ऐसी इंटरेस्टिंग बातें पता चल रही हैं जो आज के कलेक्टिव रीडिंग में स्ट्रांगली पॉप आउट हो रही है। सबसे पहला तो ये है कि आप उन लोगों के लिए भी अब कुछ नहीं करना चाहते हैं, उन लोगों पे भी अपनी एनर्जी ज़ाया नहीं करना चाहते जिनका आपने नेगेटिव पैटर्न अच्छी तरीके से पकड़ लिया। आप ये समझ चुके हो अपने अनुभव से, अपने खुद के अनुभव से भी और दूसरों को देख के भी, दूसरों से भी आप सीख रहे हो। आपने रियलाइज़ कर लिया कि कुछ लोग ऐसे होते ही हैं, उनका दिल ही नहीं होता, वो कंपैशनेट ही नहीं होते, उनमें संवेदनशीलता होती ही नहीं है, उनको ये पता ही नहीं होता कि उनके शब्दों से, उनके एक्शन से, उनके बिहेवियर से कोई हर्ट हो रहा है या नहीं हो रहा, उनको नहीं फ़र्क पड़ता। उनको बस कहीं पे दिखेगा कोई खुश है, कोई हैप्पी है, तो वो जाके अपना, कहते हैं ना कि गुड़ का गोबर कर देंगे बस। ऐसे लोगों को भी समझाना, उनसे बातें करना, उनके साथ डिस्कशन करना, इसमें कुछ नहीं रखा। वो इसलिए कि दो ही रीज़न से आपके साथ ये हो रहा है। पहला, आपका भी टेस्ट हो रहा होगा कि आप में कितनी आइए विजडम, कॉमन सेंस, क्योंकि कोई भी एडवर्स सिचुएशन, कोई भी नेगेटिविटी, कोई भी फॉर्म ऑफ नेगेटिविटी आपके पास इसलिए दी जा रही है ताकि आप भी उसके प्रति रिएक्ट ना करें। आपको कोई बुरा भला कहता है, किसी की हैबिट है बोलने की, आपको बोल दिया, कह दिया, अब आपके ऊपर है कि आपको उसकी बात को लेके सीरियस होना या नहीं होना। क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो बहुत सी चीज़ें बोलते हैं दूसरों को, रियलाइज़ नहीं करते हैं, वो अंदर से बहुत दुखी होते हैं, अंदर ही उनके बहुत नेगेटिव एनर्जी भरी हुई होती है और मेरे ख्याल से उनको, उनका वो समय ही नहीं आया होता है। वो इधर उधर जाके धक्के खा के सीख लेंगे, पर अभी उनका वो लेवल ही नहीं आया है कि वो आके दूसरों को अपोलोजाइज कर दे या थोड़े से और कंपैशनेट हो जाए या अपने पे काम कर लें। और जब तक जिसका डिवाइन टाइमिंग नहीं आया हुआ तब तक हम उसका कुछ नहीं कर सकते। और हम होते ही कौन है कुछ करने वाले, हम कुछ करते ही नहीं है। मैंने कहा ना, हम सिर्फ माध्यम हैं। हम इतने डिटैच हो जाएं किसी से कि हम ये सोचें कि यार हमने कुछ नहीं किया, हम तो बस ऑब्जर्व कर रहे हैं, हम तो बस बीच में हैं। डीप है, यस वेरी डीप, और थोड़ा डिफ़िकल्ट भी है, लेकिन अगर आपकी लाइफ में ऐसे लोग हैं जिनके नेगेटिव पैटर्न्स आपको बार बार दिख रहे हैं, वही सेम पैटर्न, वही सेम पैटर्न, वही सेम पैटर्न, और आपने मेंटल प्रैक्टिस करके, एनर्जी वर्क करके कहीं ना कहीं खुद को डिटैच कर लिया, कहीं ना कहीं खुद को अपने में, अपने सॉलिट्यूड में आपने संभाल लिया, उसके बाद जब आपकी ग्रोथ हो गई फिर भी आपको पैटर्न्स दिख रहे हैं, तो इसका मतलब ये गॉड का साइन है, बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है कि आप अपनी इंटरेक्शन ऐसे लोगों से जितनी कम हो सकती है उतनी रखो, क्योंकि उनका कोई भरोसा नहीं है। वो अच्छे माहौल को कभी भी ख़राब कर सकते हैं, वो अच्छी बातों में कभी भी भंग डाल सकते हैं। कोई भी आप अच्छे मन से कुछ भी करोगे वो उसको ख़राब कर देंगे। या तो फिर आप ऐसे बन जाओ, आपकी स्किन जो है वो कछुए की स्किन जैसी होती वैसी हो जाए, आप इतने पत्थर दिल जैसे वो पत्थर दिल है, दूसरों को हर्ट करते हुए नहीं सोचते, वैसे उनकी बातों से आपको भी कोई फ़र्क ना पड़े। आपके कान में कहते हैं ना जूं ना रेंगे, कहाँ से मैंने ये मुहावरा निकाल लिया, तो आपको कोई फ़र्क ही ना पड़े, वो कोई मतलब ही ना हो। और अगर मान लो आप उनकी बातों से हर्ट भी हो गए, क्योंकि आप तो इंसान हो यार, आप इमोशनल पर्सन हो, आपको इमोशंस तो है ही ना, ऐसा तो नहीं है कि हमने कहा आप पत्थर दिल बन जाओ। पत्थर दिल का मतलब है कि अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना लो, कड़ा बना लो, कि अगर उन्होंने आपको हर्ट किया, ऐसे लोगों ने, कोई भी हो सकता है, platonic, non platonic, romantic, non romantic, whatever, आपको हर्ट किया प्रोफेशनल पर्सनल, तो आपको अगर बुरा भी लगता है तो फील कर लो कि हाँ, इस सामने वाले व्यक्ति ने ऐसा कड़वा विष बुझा तीर बाण छोड़ा है मुझ पे, लेकिन अगर कोई असर ही नहीं होगा उस बाण का तो क्या कर लेगा कोई। आप ये मत सोचो कि किसी ने आपको क्या कहा है, आप ये सोचो कि वो जो इंसान कह रहा है उसके मन में कितनी आग लगी हुई है। आप उस आग को अपने तक आने ही मत दो। और अगर कोई सिचुएशन ऐसी है, क्योंकि सिचुएशन टू सिचुएशन सब कुछ डिफर करता है, तब भी मैं आपको बोलूँगी अगर आपको बाहर से भी कड़ाई से पेश आना पड़े, या कभी हो सकता है किसी केस में आपको हंसना पड़ जाए, आपको ऐसे एक्ट करना पड़ेगी तो फनी है बहुत, जो भी है, बाहर से आप जो भी व्यवहार यूज़ करो पर अंदर आपको उसका असर ना हो, अंदर अपने आप को समझाने लायक बन जाओ। और ये चैनलिंग कुछ कुछ उसी से रिलेटेड है कि हो सकता है मैंने जिसकी एनर्जी को पिक किया है उस व्यक्ति ने, किसी जेंडर के भी हो सकते हो आप, उस व्यक्ति ने ये महसूस किया है कि बस अब जो भी मुझे कोई कुछ भी कहे कहने दो। अगर आपने उसको जैसे भी अपने वे में आंसर किया उस वक्त, क्योंकि कई लोग तो ऐसे होते ही हैं जिनको आप, मुझे नहीं लगता प्यार से डील आपको करना चाहिए, कई लोग ऐसे हैं ही नहीं, वो इतने बदतमीज़ होते हैं कि कभी ना कभी किसी ना किसी वे में आपको जवाब देना पड़ेगा। अब हो सकता है अब आप उस स्टेज से निकल चुके हो, अब आपको जवाब ही नहीं देना उन्हें, अब आपको अपनी एनर्जी टाइम ही नहीं वेस्ट करना, जो करते करें जैसे जो उनके थॉट्स हैं व्हाटएवर। तो भी अगर आप कोई सर्टन बिहेवियर पैटर्न उनके लिए उपयोग करते हो, पर अंदर आपके मन में शांति होनी चाहिए, आपका एक डिवाइन कनेक्शन होना चाहिए कि ठीक है जो हो रहा है सो हो रहा है, it can not happen without divine intervention, nothing happens without divine intervention, it is what it is. Main thing is कि हमारी एनर्जी ही होती है, एवरीथिंग इज एनर्जेटिक। और मैं आपको बता रही हूँ, जब हम एनर्जेटिक फॉर्मेट में चलते हैं ना, तो हमसे जो भी वर्ड्स निकलते हैं, हमारे जो एक्शंस होते हैं, वो भी मुझे लगता है डिवाइनली गाइडेड ही होते हैं। जैसे कि लोग कहते हैं अहिंसा मत करो, अहिंसा के बारे में बहुत बातचीत है, और अहिंसा और हिंसा को लेके मेरे मास्टर ने भी एक दिन बहुत इंटरेस्टिंग बात बोली थी कि ये समझना एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइक ये लेसन है कि हिंसा और अहिंसा का डिफरेंस क्या है। पहले तो हमें उसी पे वर्क करना है, क्योंकि कई ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे आपको धर्म के लिए हिंसा करनी पड़ सकती है। हिंसा का मतलब ज़रूरी नहीं कि लड़ाई झगड़ा हो रहा है, कोई एंगर एक्सप्रेस करना पड़ सकता है, कुछ डांट लगानी पड़ सकती है। मतलब वायलेंस एक बहुत ही मुझे लगने लग गया है जैसे जैसे हम ऊपर आगे जाते हैं, क्योंकि जब हम लो फ्रीक्वेंसी के लोगों से बात करें तो वायलेंस का सिंपल मीनिंग है, ठीक है, पर जब आप एनर्जी वर्ल्ड में आ जाते हो तो माइंड के अंदर भी हम जो सोच रहे हैं उसमें भी तो वायलेंस हो सकती है ना। आप मानसिक रूप से भी तो अपराध कर सकते हैं। कितने ऐसे लोग हैं जो शारीरिक रूप से अपराध कर रहे हैं, बट बहुत ऐसे लोग भी हैं जो मेंटल मेंटल क्राइम्स करते हैं। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो हम अपने आप को ही वॉच करने वाले बन जाते हैं। पहले तो क्या होता है कि दूसरों को वॉच करते हैं, दूसरा ऐसा है वैसा है ये वो, बाद में हम खुद को वॉच करते हैं। और ये नहीं होता हर सिचुएशन में कुछ अच्छा या बुरा, हर सिचुएशन में ये होता है कि हमने क्या सीखा इस सिचुएशन से, क्योंकि बैड एक्सपीरियंस तो होते ही हैं, गुड एक्सपीरियंस और बैड एक्सपीरियंस दोनों होते हैं। एक पल में आपको लगेगा आप हेवन में हो, दूसरे पल आपको लग सकता है आप हेल में हो, पर आपने उससे सीखा क्या, उस हेवन और उस हेल में होने की उस फीलिंग से क्या सीखा। एक पल में आप भगवान को thank you बोल रहे हो, दूसरे ही पल में कुछ ऐसा एपिसोड हो जाएगा कि आप रोने लग जाओगे कि भगवान मेरे साथ ये क्यों हो रहा है। ये कुछ भी हो सकता है इस प्लानट पे, ये एक अनप्रिडिक्टेबल वर्ल्ड है। हमारा सिमुलेशन ही ऐसा है, जैसे जैसे हम ग्रो करते जाएंगे, जैसे जैसे हम अपनी आध्यात्मिक जर्नी में आगे बढ़ते जाएंगे, हमारा सिमुलेशन ही ऐसा है कि हमारे को हमारी चेकिंग भी होती रहती है, टेस्टिंग भी होती है, और साथ ही साथ हमें कुछ ना कुछ अच्छा भी महसूस होता है। मगर ये जानना अपने आप में बहुत ज़रूरी है, मतलब जानना भी, मानना भी, समझना भी बहुत ज़रूरी है कि हर सिचुएशन में आपको एक्चुअली में रहना तो इक्वानिमस ही है। तो ये इक्वानिमिटी से रिलेटेड चैनलिंग है। अब जो उस जोन में चला गया कि आपने ट्विन फ्लेम क्राइसिस कर लिया, रनर चेजर कर लिया, और ट्विन फ्लेम मैं इसको एक रोमांटिक चीज़ नहीं मानती हूँ, सिर्फ रोमांटिक भी है कई लोगों के लिए, बट ये सिर्फ रोमांटिक नहीं, ये बहुत हाई लेवल की जर्नी है। चाहे कोई इसे इल्यूजन का है, चाहे इसे कोई डिल्यूजन का है, चाहे कुछ भी का है, इसका सिंपल मीनिंग है मैस्कुलिन और फेमिनिन का बैलेंस, सन और मून का बैलेंस। अब यही है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। वो आपके सामने किसी रोमांटिक रिलेशनशिप वाले व्यक्ति विशेष को लाके भी करवा सकते हैं और किसी और वे में भी करवा सकते हैं, करियर के थ्रू भी करवा सकते हैं, प्यार के थ्रू भी करा सकते हैं, मोह माया के थ्रू भी, माया यानी धन के थ्रू भी करा सकते हैं, वासना के थ्रू भी हो सकता है, किसी भी वे में हो सकता है वो, पर है वो इसी के बारे में, ईदा और पिंगला नाड़ी के बैलेंस के बारे में। क्योंकि जैसे जैसे आपके चक्रास फंक्शन करेंगे, आपकी ईदा और पिंगला हार्मनी में आएगी, तभी तो आपकी सारी नाड़ियाँ काम करने लगेंगी, तभी तो आप अपने एवटार सेल्फ में आओगे, आगे जाके आओगे। वो भी एवटार सेल्फ भी कोई ऐसा कोई ग्रेट वो नहीं है। एवटार सेल्फ में बहुत लोग होते भी हैं, वो, वो लोग होते हैं जो जैसे होते हैं वही दिखाते हैं, जो है सो है।
जो है सो है में रहते हैं वो। और कंट्रीब्यूटर्स भी होते हैं, ऑफ कोर्स कंट्रीब्यूटर्स होते हैं, तभी तो इंसान है ना, असली इंसान तो वही है ना जो दूसरों के लिए कुछ करता है। आजकल के मुझे तो पशु बल्कि ज़्यादा इंसान लगने लग गए, क्योंकि ये इतना दूसरों के लिए करते हैं, इतना प्यार करते हैं। हम जिन एनिमल्स के साथ रहते हैं वो तो हमारी बहुत केयर करते हैं, हमारे लिए बहुत सोचते हैं, हमारा बहुत ध्यान रखते हैं। मॉडल जो इंसान का है उसके हिसाब से इंसान वही होता है जो दूसरों का हित सोचता है, दूसरों के लिए अच्छा सोचता है, वही इंसान होता है। और जिसमें जितना ज़्यादा होगा, बट इंसान का मतलब ये भी नहीं कि आंखों में पट्टी बांध के गांधारी की तरह बैठ जाओ, नहीं। तो आपको सब कुछ करना है इस चैनलिंग में। अब देखिए पहला कार्ड तो आया था फोर ऑफ कप्स, लेकिन ये पॉजिटिव कार्ड्स के साथ सराउंडेड है, सेलिब्रेशन के साथ सराउंडेड है, और सेवन ऑफ वॉन्ड्स के साथ भी सराउंडेड है, फोर ऑफ स्वॉर्ड्स भी मुझे दिखा है, और साथ में नाइन ऑफ पेंटिकल्स। तो जब इतने सारे पॉजिटिव कार्ड्स आ जाते हैं फोर ऑफ कप्स में, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप क्रिबर हो और आप कंप्लेन कर रहे हो और ये वो। इसका मतलब ये है कि आपको जो भी ऑप्शंस दे रहे हैं, जहाँ से भी मिल रहे हैं, चाहे डिवाइन आपको लग रहा है डिवाइन भी दे रहे हैं, बट आपको वो ऑप्शन नहीं चाहिए और आप उस चीज़ को लेके गिल्ट फैक्टर में नहीं जाना चाहते। आप ये नहीं सोचना चाहते कि अरे यार मैं ये नहीं कर रहा हूँ तो मैं गलत हूँ या सही हूँ, क्योंकि सराउंडिंग कार्ड्स ऐसे हैं। अब जैसे आपको कहीं कोई वोट देने जाओ और आपके सामने तीन कैंडिडेट्स हैं, आपको तीनों ही नहीं पसंद, तो आप कैसे वोट दे सकते हो? इनफैक्ट जो हमारे भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें तो नॉट टू वोट भी एक राइट है, पर मार्केटिंग और पब्लिसिटी किसकी होती है कि वोट करो वोट करो वोट करो। मगर आपके सामने अगर तीन से चार बेफालतू के लोग खड़े हैं और आप नहीं देना चाहते, आप इंसान हो, आपकी मर्जी, आप पे कोई फोर्स नहीं कर सकता, कोई थोप नहीं सकता। जस्ट बिकॉज आप एक कहीं के नागरिक हो, इसका मतलब ज़रूरी नहीं कि किसी ऐसे इवेंट में पार्टिसिपेट करना ही है जिससे आप अग्री नहीं करते। भारत के एक प्रेसिडेंट भी थे जिन्होंने अपने इस कॉन्स्टिट्यूशनल राइट को एक्सरसाइज किया था और ओपनली डिक्लेयर किया था कि मैं वोट नहीं देना चाहता। ये एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रही हूँ कि कई दफ़े ऐसा होता है कि हमारे सामने जो भी ऑप्शंस रखे हैं भगवान ने, अब चाहे वो रोमांटिक नॉन रोमांटिक सिचुएशन है जो भी है, पर आपको वो सारे ऑप्शंस ही नहीं समझ में आ रहे, आपको नहीं सही लग रहा कोई भी ऑप्शन, तो अपने मन पे कोई बोझ मत डालो, कोई पत्थर मत रखो कि यार मैंने चूज़ करना ही है, मुझे तो ये करना ही है जो संसार मुझे कह रहा है। नहीं आ रहा मन में तो मत करो, क्योंकि आगे जाके आपका यही डिसीजन आपको सेलिब्रेशन मोड में ले जाएगा। आप सही चीज़ कर रहे हो। और उसके बाद आएगा सेवन ऑफ वॉन्ड्स, जिसकी वजह से आप एक स्ट्रॉन्ग फुटिंग बना लोगे।
आप एक पोजीशन बना लोगे, यानी कि आप एक प्रोटेक्टिव और डिफेंसिव पर्सन बन जाओगे। अगर आपको कोई अंडर अटैक आप फील करते हो या आपका कोई इंपॉर्टेंट व्यक्ति अंडर अटैक है, कोई हरास्ड है, कोई ब्लेम गेम चल रहा है, तो आप सिर्फ कंप्लेन नहीं करोगे बैठ के, आप अपनी बात को कह सकते हो, आप Counseling ले सकते हो, लेकिन आपका जो मोड होगा वो ये होगा कि what is my positive contribution in this that is going to help change this situation and make it better. So even if you are thinking about certain situation कि यार मुझे ये चीज़ सही नहीं लग रही, तो आप सिर्फ ये नहीं कि हाँ, कई लोग क्या करते हैं, ऐसे लोगों से मैं मिलती भी रहती हूँ बीच बीच में, यूनिवर्स गॉड सोर्स मुझे मिलवाते रहते हैं, जो कंप्लेन तो ज़रूर करते हैं, सही बातें भी कई बार बोलते हैं कि यार उसके साथ गलत हुआ, उसके साथ बुरा हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन खुद कुछ नहीं करते, सिर्फ कंप्लेन करके छोड़ देते हैं। तो जब हम सिर्फ कंप्लेन करके छोड़ते हैं तो हम खुद को एक ऐसी एनर्जी में ले जाते हैं, ऐसी low vibrational low frequency energy में ले जाते हैं जिसमें कि हम एक ऐसे इंसान होते हैं जिसके बस की कुछ नहीं है, जो कुछ नहीं कर सकता। जो लोग सिर्फ कंप्लेन करते हैं इवेंचुअली वो अपने आप को बहुत नेगेटिव, असमर्थ, असमर्थ तो देखिए हम सभी हैं, जब हम सरेंडर करते हैं सोर्स को तो हम सोर्स को पावर देते हैं, बट वो उस लेवल तक नहीं जाते जहाँ वो सोर्स को पावर भी दे दे या किसी के लिए एक सेल्फलेस प्रेयर करे या कोई ऐसी चीज़ कर दे जिससे कि एनर्जी इम्प्रूव हो जाए। अपने मन में ही सोच ले, अपने मन में ही आशीर्वाद दे दे उस इंसान को कि यार ये जो भी फंसा हुआ है इसके साथ बुरा हो रहा है, इसके साथ अच्छा हो रहा है, भगवान इसको शक्ति दे। ऐसा कुछ नहीं करते, बस कंप्लेन करते, गलत हो रहा है, गलत हो रहा है, गलत हो रहा है, रॉन्ग है, रॉन्ग है, रॉन्ग है, दैट्स इट। तो रॉन्ग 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 बोलने से कोई चेंज नहीं आता। चेंज तब आता है जब हम अपने मन में ये ठान लेते हैं, हम मान लेते हैं, हमारे फेथ आ जाता है कि ये चीज़ ज़रूर बदलेगी। अब वो कब कैसे बदलेगी वो तो आपको सरेंडर ही करना पड़ेगा और उसके बाद आपको भी अपनी लाइफ एकदम हैप्पी गो लकी फेथ में और ग्रेटिट्यूड में बितानी पड़ेगी। तो ये तीन चार चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, ग्रैटिट्यूड, फेथ। बिना ग्रैटिट्यूड के कुछ नहीं हो सकता, बिना फेथ के भी कुछ नहीं हो सकता, बिना थैंक यू के आपको कुछ नहीं मिल सकता, आपकी कोई चीज़ कभी ग्रो ही नहीं कर सकती। दोस्तों ये चैनलिंग ऐसे लोगों के बारे में भी मुझे बता रही है जो अपने पेन को ट्रांसफॉर्म करते हैं। जिनको पेन मिला है, पेन तो सभी को मिल रहा है, ऐसा इस दुनिया में कोई नहीं जिसको पेन नहीं मिलता, मगर ये लोग ऐसे हैं जो अपने पेन को कुछ अच्छा करते हैं, या उसका आर्ट बना लेंगे, या उसको अपनी प्रेयर्स में कन्वर्ट करेंगे, या खुद को हील करेंगे, या फिर एक एनर्जी पोर्टल बना लेंगे। देखिए हर इंसान एक एनर्जी पोर्टल है। Every human being is a universal energy portal. और मैं हमेशा कहती हूँ कि हर इंसान एक यूनिवर्स है, तो हमारा यूनिवर्स कैसा हो ये तो हम ही तय कर सकते हैं, ये तो हम ही जान सकते हैं। और हमें बहुत ज़्यादा खुश रहना है, हमें बहुत ज़्यादा हैप्पी रहना है कि हम इस इनर वर्क जर्नी में हैं।
वरना कितने लोग ऐसे हैं जो कभी इस जर्नी में होते ही नहीं हैं। ये पेन, ये फियर और ये वरी, ये हमें सताते हैं, लेकिन अगर हम इसके सही रूप को समझ जाएं, अगर हम इसको अंडरस्टैंड कर लें, तो ये तीनों चीज़ें हमारी फ्रेंड बन जाती हैं, हमें सिखा देती है लाइफ के वो इम्पॉर्टेंट लेसन्स जो हम सीखने आए हैं। एक्चुअली में हम यहाँ क्या करने आए हैं, हम वो चीज़ें कलेक्ट करने तो नहीं आए हैं जो हम यहाँ से ले जा ही नहीं सकते। दुनिया सारी क्यों फंसी पड़ी है? क्योंकि वो उन चीज़ों को कलेक्ट कर रही है जो वो कभी यहाँ से ले जा ही नहीं सकते। Money, fame, name, body related things, body पे एक अलग ही लेवल की मेहनत करें। एक तो होता है एक्सरसाइज करना, खुद को फिट रखना, खुद को हेल्दी रखना, समय पे सोना, समय पे उठना, वो नहीं, वो तो अच्छी बात है, वो तो पॉजिटिव है। लेकिन कई लोग जो सिर्फ आकर्षक बनना चाहते हैं, वो भी शारीरिक रूप से, वो क्या कर रहे हैं? तो यही पेन जो है हमें डिफरेंस सिखा रहा है बॉडी कॉन्शियसनेस और सोल कॉन्शियसनेस की लाइफ में। और जिसकी भी मैंने चैनलिंग करी है उसका फोर ऑफ स्वॉर्ड्स भी आया है। तो कहीं ना कहीं आप ये समझ चुके हो, समझ चुके हो कि जो सिचुएशन है वो इतनी बुरी नहीं है जितना कि ऐसा प्रतीत हो सकता है दूसरों की नज़र में, या हो सकता है आपको कभी लगा। और हर चीज़ का सोल्यूशन तो होता ही है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं बनी इस दुनिया में जिसका सोल्यूशन ना हो। बस ठंडे दिमाग से बैठ के सोचना है और उस डिवाइन इंटेलिजेंस के साथ खुद को कनेक्ट करना है। तो काम रहने से ही हमें सोल्यूशन ज़्यादा मिलते हैं। हम ऑलरेडी किसी बात से अगर परेशान हो, जैसे आपके पेट में दर्द हो रहा है, सर में दर्द हो रहा है, और आप उसको लेके और नेगेटिव हो जाओ और क्रिप करने लग जाओ, तो वो प्रॉब्लम इंटेंसिफाई हो जाएगी। बट अगर शांत स्वभाव से, शांत मन से उस टाइम आप सोचोगे कि अगर मेरे सर में दर्द हो रहा है या पैर में दर्द हो रहा है या कोई भी प्रॉब्लम है, इसका सोल्यूशन क्या है, इसको सही कैसे कर सकते हैं, या इस सिचुएशन से मैं क्या सीख रहा हूँ या सीख रही हूँ, तो ऑटोमेटिकली एनर्जी शिफ्ट हो जाती है। We are here to transmute energy. हम सब लोग यहाँ पे एनर्जी को ट्रांसफॉर्म करने आए हैं। Energy cannot be created nor it can be destroyed, it can only be transferred from one place to another. यानी कि एक प्लेस में वो एनर्जी है, डार्क प्लेस में, आप उसको डार्क से लाइट में ले जा सकते हो या आप उसको बेटर कर सकते हो। आप उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का मतलब सिर्फ लोकेशन वाइज नहीं होता है, वो एक फ्रीक्वेंसी भी हो सकती है, वो एक डायमेंशनल चेंज भी हो सकता है। आप एक लो फ्रीक्वेंसी से हाई फ्रीक्वेंसी में जा सकते हो। So whosoever resonates with this channeling, पहली बात तो आपने अपनी लाइफ में ही काफ़ी इंपॉर्टेंट चेंजेस किए हैं।
आपने मूव ऑन करना भी सीख लिया। मूव ऑन सिर्फ रिलेशनशिप से या बुरी सिचुएशन से नहीं होता है, move on day to day चीज़ों से भी होता है। आप सुबह से मूव ऑन हो गए, दोपहर में आ गए, दोपहर से मूव ऑन हो गए, शाम को आ गए, शाम से मूव ऑन हो गए, रात को आ गए, आगे बढ़ते जा रहे हो। यही लाइफ है। जो बीत गया वो तो चला गया, और अब जो आने वाला है उसका हमें नहीं पता। इसी पल में हमें ये जीवन जीना है पूरी तरीके से। और जब हम इस जोन में चले जाते हैं तो things get better than we expect. और फिर वो फेज़ आने लगता है कि आप ये बेटर और वर्स से भी निकल जाते हो। मैं तो आपको ये कहूँगी असेंशन जर्नी इतनी इंटरेस्टिंग जर्नी है, जो एक बार इनर वर्क में आ जाता है, जो एक बार असेंशन को समझ लेता है, वो कभी मुड़ के वापस नहीं जाना चाहेगा। उसको संसारिक रियलिटी में नहीं जाना, उसका मन ही नहीं करेगा। लेकिन ये भी एक पुश एंड पुल की तरह, इसमें भी एक रनर चेजर डायनामिक तो होती है, क्योंकि एक तरफ तो प्रोग्रामिंग है जो इतनी हावी है इंसान के ऊपर, और एक तरफ उसकी सोल है जो डॉर्मेंट हो गई है, वो जाग रही है धीरे धीरे, अवेकन हो रही है। तो एक द्वंद चलता है। जो अवेकन हो गया वो भी दोबारा नहीं सोएगा। वो अवेकन जो प्रॉपरली हो गया, उसने टेस्ट कर लिया सत्य को, तो वो फिर दोबारा नहीं सो सकता पूरी तरीके से, बेहोश ही नहीं हो सकता वो। वो धीरे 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 भले ही होश में ज़रूर आएगा। So for personal sessions and therapy, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो डिटेल्स दी गई हैं उनको चेक करो। अगर आपको मेरी बुक चाहिए in the name of love, love की स्पेलिंग है एल ट्रिपल यू वी, तो आप गूगल पे जाके किंडल पे सर्च भी कर सकते हैं in the name of love के नाम से। अदरवाइज उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। I will see you in the next video, in next channeling. One love, peace out and victory to Ram.